आज आपको 10 ऐसे फ्रूट का नाम बताएँगे जो गमला में आसानी से लगा सकते हैं। पहला नंबर पे है ये फ्रूट का प्लांट ही कहा जाता है, क्योंकि इसे नींबू का वैरायटी कहा जाता है। इसमें बहुत सारे नींबू आते हैं और जो भी नींबू आते हैं सभी गमला में आराम से आप कंटेनर में बाईस इंच वाला में लगा सकते हैं और वो आपको सौ या पचास रुपये में प्लांट मिल जाएगा। अगला बात करें तो पपीता का, पपीता भी लगा सकते हैं बोरी या गमला में, जो कि बहुत आसानी से आप लगा सकते हैं। ये भी आप दस या बारह रुपये में आपको आराम से मिल जाएगा, जो कि आप छत पे कहीं पे लगाना चाह रहे हैं तो वहाँ आराम से लगा सकते हैं, जो कि लगाने में कोई ज़्यादा वो नहीं रहता है। आप बाईस इंच या पच्चीस इंच का गमला ले लीजिएगा, उसी में आप लगा लीजिएगा आराम से। और जैसे ही लगा लीजिएगा इसका प्लांट दो तीन लगाइएगा, क्योंकि ये इसमें उभरलिंग और बहुत बार बातों का ध्यान रखा जाता है, इसलिए दो तीन प्लांट तो आपको अमूमन लगाना होगा। अगला बात करें तो नाशपाती का प्लांट, मैंने नाशपाती पे एक डेडिकेटेड वीडियो बना दिया था। ऐसे तो सभी पे है वीडियो, लेकिन आप नाशपाती कैसे लगा सकते हैं ये मैं गमला में लगाना का नहीं सोचा हूँ, इसे मैं ज़मीन पे लगा दूँगा, क्योंकि इसका प्लांट बहुत बड़ा होता है। गमला में भी लगाने का आता है, पंजाब केसरी करके कि पंजाब ब्यूटी करके आता है, पंजाब ब्यूटी नाम से आता है, वो टॉपर रहता है। अगला बात करें तो बी एन आर अमरूद मैं लगा रहा हूँ। इससे पहले अमरूद दो तीन वेराइटी मेरे पास है अभी तक, लेकिन ये बी एन आर के बात बात करें तो वो बड़ा बड़ा आधा के जी वाला अमरूद होता है, वही बी एन आर अमरूद होता है। ये आप लगा सकते हैं आराम से। इसका मुझे प्लांट मिल गया था डेढ़ सौ रुपये। ये मैं अधिकतर प्लांट में दाम भी बता दूँगा आपको। उसका प्लांट जो नाशपाती का नहीं बताया वो दो सौ रुपये आपको मिल जाएगा और आराम से आप कोई भी नर्सरी से ले सकते हैं। सभी में वर्मी कंपोस्ट का मात्रा ज़्यादा रखिएगा और मिट्टी का मात्रा, और उसमें सारे फर्टिलाइज़र मिला के रख दीजिएगा, क्योंकि गमला में आपका एक भी फर्टिलाइज़र कम रहेगा तो वो प्लांट नहीं लगता है। इसीलिए गमला में सभी रंग का फर्टिलाइज़र मिला के रख दीजिएगा, क्योंकि ये होता है गमला में फर्टिलाइज़र का मात्रा सभी रंग का रहेगा तो प्लांट फरने में भी बहुत आसान होता है। ऐसे तो ये इसमें लगाइएगा ज़मीन पे तो वहाँ फर्टिलाइज़र की आवश्यकता उतना ज़्यादा नहीं है। एक मैं गमला में लगाया हूँ और एक मैं ज़मीन पे लगा दिया हूँ। इसे तो बोरी पे मैं नाशपाती का प्लांट लगा दिया हूँ, क्योंकि बोरी में जो रखा हुआ है इसमें ही अब मैं लगा दूँगा और इसे छोड़ दूँगा बोरी में ही। बोरी फट जाता है, बोरी में कोई ये नहीं रहता है, सिर्फ प्लास्टिक वाला में बचा के रखा जाता है। ऐसे तो गमला में लगाना बहुत आसान है। गमला में बाईस इंच वाला पंजाब ब्यूटी या कोई भी नस्ल का आपको मिले, वो एशियन जाइंट करके भी एक नस्ल आया है जो कि बहुत अच्छा रहता है, उससे भी आप लगा सकते हैं। उसे भी आप देख लीजिएगा आपके क्षेत्र में कौन सा है। इसका डाली से भी लगाया जाता है तो आप देख सकते हैं। और इसका प्लांट आपको अगर ऐसे लगा दीजिएगा तो आप कोई ज़मीन पे तो आराम से बीस पच्चीस फीट का प्लांट हो जाता है, तो आप ज़मीन पे भी लगा सकते हैं जहाँ लगाने का मन है। अगला बात करें तो आप कटहल का प्लांट भी लगा सकते हैं। कटहल में बहुत सारा वेराइटी आता है। कटहल में आप जो भी वेराइटी लीजिएगा, इसका मुझे दो सौ रुपये प्लांट दिया था, छोटा वाला अस्सी रुपये देता है, सत्तर रुपये देता है, ऐसे ही करके रहता है। ये देसी नस्ल नहीं रहता है, ये सब आप कौन कौन दूसरा नस्ल रहता है। देसी वाला आपको पचास चालीस रुपये दे देगा, जो कि बहुत आसान होता है। और इसका पन्नी हटा दीजिएगा, पन्नी हटाने से ये होता है प्लांट आराम से लग जाता है। और इसे जहाँ लगाइएगा वहाँ मिट्टी से चारों तरफ ऊँच कर दीजिएगा, क्योंकि पानी लगने का ज़्यादा चांस मेरे यहाँ इस पर पानी नहीं लगता है। ये ऐसे ऊँचा ज़मीन रहता है, इधर से पानी बहने के कारण ऐसा हो गया है। और मैं इसे चारों तरफ से मिट्टी रख दूँगा और ये प्लांट आराम से सर्वाइव कर जाएगा और जितना बड़ा होगा उतना ही फ़ायदेमंद होगा। और ये प्लांट जैसे ही आपको छः से सात महीने का होगा तो इसमें थोड़ा वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी डाल दूँगा फिर, और जैसे ही ये पानी सूख जाएगा उसके बाद उसके बाद ये प्लांट आराम से सर्वाइव करने लगेगा। और ये प्लांट जैसे ही सर्वाइव करने लगेगा उसके बाद तो ये प्लांट आराम से लग जाएगा। और ये प्लांट आपको सत्तर से अस्सी रुपये में मिल जाएगा, जो कि बहुत अच्छा होता है। और कोई भी वैरायटी आप इसमें ख्वाजा वैरायटी आता है और भी इस तरह के वैरायटी आते हैं। अगला बात करें तो जामुन का वैरायटी भी आता है और जामुन आप लगा सकते हैं। जामुन का ये देख लीजिएगा कहाँ लगाना होता है, इसलिए जामुन का प्लांट आपको ये भी पचास साठ सौ डेढ़ सौ तक देगा। आपको जैसे पट जाए वैसे लगा लीजिएगा। और इसमें जामुन में भी बहुत सारा वैरायटी आता है, जो भी वैरायटी आपको अच्छा लगे वो वैरायटी लगा लीजिएगा। और इसमें भदई आता है, इस पर एक वीडियो डेडिकेटेड नंबर वन एग्रीकल्चर पे डाला हुआ है, वो भी देख लीजिएगा। कटहल पे भी डेडिकेटेड वीडियो है, जो कौन कौन सा वैरायटी आता है, उतना वैरायटी का तो नाम नहीं याद रहता है। मैं कलम विधि वाला लगाता हूँ, फलेना कह के लिया हूँ, अब पता नहीं क्या होगा। और ये एक वाइट वाला जामुन भी नया पे ट्रेंड में आने लगा है, बी एन आर का भी जामुन आता है, आप देख लीजिएगा। जिसका छोटा प्लांट रहे वो वाला गमला में लगाने वाला ले लीजिएगा। गमला में तो ऐसे कोई भी सर्वाइव कर जाएगा, क्योंकि कलम विधि वाला छोटा ही प्लांट रहता है। अगला बात करें तो बैर का प्लांट, बैर का प्लांट पे वीडियो भी बनाए थे, आप देख सकते हैं। ये भी मुझे अस्सी रुपये में दिया था, जो कि बहुत अच्छा है। और बैर का प्लांट देख सकते हैं कितना अच्छा कली दिया है। और जैसे ही कली दिया है तो ये अब जाके फ्लावर दे देगा, और फ्लावर देगा तो फ्रूट देना स्टार्ट कर देगा। फ्रूट इसमें लगा हुआ था, लेकिन मेरे कारण ही इसे सूख गया है, लेकिन अगले साल ज़रूर फ्रूट लगेगा तो मैं वीडियो इस पर डेडिकेटेड बना दूंगा। और वीडियो बना दूंगा तो उसमें वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी लगा दूंगा और सारा चीज़ और यूरिया ये सब चीज़ें डाल दूंगा। जैसे ही डालूंगा तो ये प्लांट सर्वाइव करेगा। धन्यवाद इतना देर वीडियो देखने के लिए, और मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर चैनल को।